हालो फ्रेंट्स विल्कम तो माई यूटूब चैनल आजम आप लोग को प्रिंसेस कट फ्लाउज में प्लेट कैसे डाला जाता है वो हम आपको बताएंगे तो हमने अस्तर और फेब्रिक को ऐसे ज्वाइंड कर रखा है अब उसे पहले हमने इसे उल्टे साइड ऐसे दो फोल निशान लगाना है इसके बाद इस साइड से हमें डेड इंच पर निशान लगाना है और दूसरी साइड भी हमें डेड इंच पर निशान लगाना है दून निशान को ऐसे हमें मिला देना है यहां से इसको फोल्ड करेंगे हम आर्म होल को ऐसे फोल्ड करेंगे इसके बीच बीच वाले शेंटर पॉइंट में निशान लगाएंगे और यहां बीच वाले भाग से यहां ऐसे निशान लगा लेंगे अब इसे भी दो पॉइंट सायर से मिलाते हुए ऐसे निशान लगा लेंगे और यहां ओपर से इसके सीध में धाय इंज पर निशान लगाएंगे और इस तरीके से धाय इंज का निशान सामने से लगा देंगे अब इसी पैटर्न को इस तरीके से फोल्ड कर देंगे, ऐसे, यह देखिए हमने प्लेट लगा रखा है, अब इसकी स्टीचिंग करके दिखाते हैं, जब तक फ्रेंड्स हम इसकी स्टीचिंग कर रहे हैं, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल को सबस्काइब हीजिए, यह देखिए, इस तरीके से हमने फोल्ड किया, और यहां जो हो, लॉग करते हैं, यहां कॉर्णर पर आने के बाद, इसे इस तरीके से कर लेंगे, ऐसे, और नहां तक सिलाइट ला लेगा, यह देखिए फ्रेंड्स, यह हमें इसका प्लेट ललप के रेडी हो गया है, यह देखिए, इस तरीके से हमारा यह ब्लाव बन के रेडी हो गया, इसका फाइनल लुक है, वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स, कमेंट बाक्स में जबी बताएगा,